आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो को पूरा ही सुनें। फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। नंबर वन, बादाम के दो तीन दाने शहद के साथ सेवन करने से यादाश्त तेज़ होती है। नंबर टू, अगर किसी की सांस फूलती है तो उसको दही की कड़ी में घी मिलाकर कुछ दिनों तक खिलाने से आराम मिलता है। नंबर थ्री, अगर आपके घुटनों में दर्द रहता है तो चार से पाँच अखरोट की गिरी सुबह खाली पेट का लेने से घुटनों का दर्द ख़त्म हो जाता है। नंबर फोर, अगर आपके शरीर में कहीं भी मस्से हैं तो मस्सों पर प्याज का रस लगाने से मस्से ख़त्म हो जाते हैं। फ्रेंड्स, यदि आपके शरीर पर कहीं भी मस्से हैं तो आप उन पर प्याज का रस लगाइए, इससे आपके मस्से ख़त्म हो जाएंगे। नंबर फाइव, दही के ऊपर वाला पानी पीने से लीवर साफ होता है। फ्रेंड्स, जब भी हम दही जमाते हैं तो उसके ऊपर जो पानी आता है आप उसको हर रोज़ पिया करें, इससे आपका लीवर बिल्कुल साफ रहेगा। नंबर सिक्स, भीगी हुई चने की दाल का पानी मुंह पर लगाने से चेहरे का कलर साफ रहता है। नंबर सेवन, चेहरे के दाग धब्बों से बचने के लिए करेले का जूस पीना चाहिए। यह कड़वा तो होता है पर, पर बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। फ्रेंड्स, करेला भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होता है, यानी कि हमारी स्किन के लिए और हमारी health के लिए भी। तो आप करेले का जूस ज़रूर पिएं, यह आपके जो भी दाग धब्बे हो गए हैं उसके लिए बहुत ही फ़ायदा करेगा। नंबर एट, जिस घर में प्याज का पौधा होता है उस घर में आ, माना जाता है कि बिच्छू नहीं आते हैं। गुलाब का फूल सूंघने से डिप्रेशन कम होता है और आपको फ्रेश फील होता है। नंबर टेन, अदरक का आधा चम्मच रस और देसी घी मिक्स करके सुबह शाम पीने से कमर दर्द ख़त्म हो जाता है। फ्रेंड्स, यह टिप्स आपको कैसी लग रही हैं ज़रूर से बताइएगा। टिप्स अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही वॉच कीजिएगा, तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। नंबर इलेवन, पानी के साथ मेथी दाना खाने से सांस की तकलीफ दूर होती है, सीने का बलगम भी निकल जाता है। नंबर ट्वेल्व, जीरा खाने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। नंबर थर्टीन, अगर हम बादाम को दही के साथ मिक्स करके खाते हैं तो शरीर को ताकत मिलती है। नंबर फोर्टीन, नहाने से पहले गुनगुने सरसों के तेल से बालों की मालिश करने से बाल मजबूत होते हैं। नंबर फिफ्टीन, चने का आटा खाने से शुगर कंट्रोल रहता है। फ्रेंड्स, चने का जो आटा होता है आप उसको खाइए, यह आपके शुगर में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर सिक्सटीन, आलू का रस त्वचा के लिए प्लीज़ का काम करता है, इसलिए आलू के रस में थोड़ा सा दही मिलाकर लगाने से चेहरे चमक जाता है। नंबर सेवनटीन, अगर आपके मुंह में छाले हो जाते हैं तो आप खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ गुड़ लेकर चूस लें, इससे आपके छाले ठीक हो जाएंगे।
नंबर एटीन, चाय की पत्ती के उबले हुए पानी से बाल धोने से बाल गिरने बंद हो जाते हैं। फ्रेंड्स, आप चाय पत्ती को उबाल लीजिए और आप इसे अपने, इससे अपने बाल जब धोते हैं उसमें यूज़ कीजिए, यानी कि इससे बाल धो लीजिए, इससे आपके बाल गिरने बंद हो जाएँगे। नंबर नाइनटीन, प्याज और गुड़ बच्चों को खिलाने से बच्चों की लंबाई बढ़ती है, इसलिए प्याज और गुड़ बच्चों की डाइट में ज़रूर ऐड करें। नंबर ट्वेंटी, खाना खाने से पहले बड़ी इलायची को चबाकर खा लेने से आपका खाना जल्दी हजम हो जाता है। नंबर ट्वेंटी वन, गरम खाना खाने से दिल की बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। फ्रेंड्स, हमें खाना ठंडा ही खाना चाहिए, गर्म खाना हमें बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। गर्म खाना खाने से दिल की बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। नंबर ट्वेंटी टू, नींबू पर चीनी डालकर खाने से चक्कर आना बंद हो जाते हैं। नंबर ट्वेंटी थ्री, अगर छोटे बच्चे ज़्यादा रोते हैं, ज़्यादा बीमार पड़ते हैं तो रोज़ शाम को उनके कपूर की धुनी ज़रूर दिखाएँ। फ्रेंड्स, यदि आपके बच्चे ज़्यादा रोते हैं या फिर ज़्यादा बीमार रहते हैं तो हर रोज़ उनको कपूर की धुनी ज़रूर दिखाएँ। नंबर ट्वेंटी फोर, मिट्टी के बर्तन का पानी पीने वाले इंसान को कभी भी कोई भी बीमारी नहीं हो सकती है। फ्रेंड्स, जितना हो सके आप मिट्टी के बर्तनों का यूज़ कीजिए और इनके बर्तनों का यूज़ करेंगे तो आपको कोई भी बीमारी नहीं हो सकती है। नंबर ट्वेंटी फाइव, जले हुए स्थान पर केले का गूदा लगाने से जलन खत्म हो जाती है और छाले भी नहीं पड़ते हैं। नंबर ट्वेंटी सिक्स, नींबू की पत्तियों को थोड़ा सा कूट लें और उसके बाद उन, उसे सूंघने से सर दर्द खत्म हो जाएगा। नींबू की पत्ती को थोड़ा सा कूट लें और उनको सूंघने से आपके जो सर में दर्द हो रहा है वो ख़त्म हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी एट, गाजर का हलवा खाने से गुर्दे की पथरी निकल जाती है और शरीर को ताकत मिलती है। नंबर ट्वेंटी नाइन, तांबे के बर्तनों का नौ से दस घंटे रखा हुआ पानी पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में रहता है और वज़न भी कम होता है। फ्रेंड्स, तांबे का बर्तनों में जो आप पानी रखते हैं, तांबे के बर्तन का पानी आप पीजिए। आठ से दस घंटे या नौ से दस घंटे उसको रख के और उसके बाद आप उसका सेवन कीजिए। यह आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है और साथ में आपके वज़न को भी कम करता है। नंबर थर्टी, यदि आप एक दिन में दो चम्मच पीनट बटर खा लेते हैं तो यह आपके पूरे दिन की एनर्जी को पूरा कर देता है। नंबर थर्टी वन, रात में सोते वक्त पैरों के तलवों पर मालिश करने से सरसों के तेल से आँखों को बहुत फ़ायदा मिलता है। नंबर थर्टी टू, रात को जल्दी खाना खाना चाहिए, इससे कई बीमारियों से बचे रहते हैं। फ्रेंड्स, हमें रात का खाना जल्दी खाना चाहिए। यह जल्दी खाना खाते हैं तो यह हमें पच जाता है और यह हमें कई सारी बीमारियों से भी बचाता है। नंबर थर्टी थ्री, सर्दी जुकाम होने पर कपूर की एक टिक्की पानी में उबालकर उसकी भाप लेने से सर्दी जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है। नंबर थर्टी फोर, गन्ने के रस में नींबू मिलाकर पीने से झाइयाँ ख़त्म हो जाती हैं। फ्रेंड्स, गन्ने के रस में आप नींबू मिलाकर पीजिए, इससे आपके जो चेहरे पर झाइयाँ हैं वह ख़त्म हो जाएंगी। नंबर थर्टी फाइव, सुबह का नाश्ता सात से आठ के बीच में कर लेना चाहिए, इससे हमारा ब्रेन एक्टिव रहता है। फ्रेंड्स, जो हम सुबह का नाश्ता करते हैं वह सात से आठ के बीच में हमें कर ही लेना चाहिए, इससे हमारा जो दिमाग है यानी कि ब्रेन है वो एक्टिव रहता है। नंबर थर्टी सिक्स, सुपारी खाने से पेशाब की जलन दूर होती है। नंबर थर्टी सेवन, जूते चप्पल की बदबू को हटाने के लिए उनके अंदर बेकिंग सोडा डालकर उसे रात भर छोड़ दें और सुबह इसको साफ कर दें। इससे जूते चप्पल की जो बदबू है वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, आज आपको ये थर्टी सेवन टिप्स आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स, साथ में घंटी वाला बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। फ्रेंड्स, आज की वीडियोस मेरी यहीं तक ही थी। Thanks for watching my video.